नमश्कार सीनियूस भारत में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ रचा सिंग अठारवी लोगसभा के पहले सत्र की शुरुवात हो गई है पहले दिन अखलेई श्यादों डिमपल यादों और समाज जिवादी पार्टे के सभी अन्य सांसत भारत के सम्मिधान की एक प्रती लेकर संसत पहुंचे और विरोध प्रदर्शन किया लेकिन इस दोरान एक ऐसा नजारा देखनी को मिला जिसने सभी को हैरान कर दिया और सोचणे पर मजबूर कर दिया कि अरे आरे अखलेई श्यादों करना क्या चाहते हैं दरसल जब अखिलेश यादों के साथ अन्य सपा सांसासत्र में हिस्सा लेने के लिए जो आ रहे थे तब सपा प्रमुक के साथ त्वजाबाद से सांसत अबधेश प्रसाद पासी निज़र आए इतना ही नहीं जब अखिलेश यादों संसत में बैठे हुए थे उस वक भी अबधेश प्रसाद उनके साथ बैठे हुए निज़र आए इस पूरी घटना के तस्वीर सुर्खियों में बनी रही और सियासी समीकरण के लिहाज से से काफी अहम बाना क्या देखिए ये रिपॉर्ट नई संसत में सपामुख्या अखिलेश यादों ने सोमवाल को जब बतोर संसत प्रवेश किया हर किसी की नजरे उन पर टिक गई अखिलेश के एक हाथ में समीधान की पुष्टक थी दूसरे हाथ में उन्होंने आयोध्या से अपने नवेले सांसत अब्जेश प्रसाद का हाथ कसकर पकड़ा हुआ था सेडिया चड़कर वो अब्धेश प्रसाद को अपने साथ अंदर सदन में ले गए इस दौरान अयोध्या सांसत ने जुक कर संसत की सीडियों को प्रणाम किया अंदर सदन में अखलेश यादों कॉंग्रस नेता राहूल गांधी के साथ विपक्ष के पहली पंक्ती में बैठे खास बात ये रही कि यूपी विधान सभा की तरह यहां भी अवधेश प्रसाद अखलेश के बगल में ही बैठे निज़र आए राजनीतिक जानकारों का कहना है कि अवधेश प्रसाद को इतना महत्त देकर अखलेश यादों ने बड़ा सियासी संदेख्ष दिया है कही न कहीं आयोध्या में बिजेपी की हुई किरकेरी को उनने भुनाने की कोशश की है संसद में प्रवेश के मौके पर अखलेश अपनी पार्टी के सभी सांसदों के साथ मेडिया के सामने पहुँचे उनके बगल में पतनी डिमपल यादों और चाचा राम गुपाल यादों भी मौजूद थे इस बीज अखलेश ने पीछे खड़े अबधीश प्रसाद का हाथ पकड़ा और उन्हें सामनी लेकर गए उन्होंने सबसे परिचे कराये तो अबधीश प्रसाद ने हाथ जोड़ कर अभी बादन किया दली समाल से आने वाली अबधीश प्रसाद को अखलेश यादों लगातार तवजो देते रहे यूपी विधान सभा में भी वो अखलेश के बगल में बैठे रहे लोगसभा चुनाओं से पहले सपाने पीडिये की जो पॉलिटेक शुरू की अब देश प्रसाद उनका बड़ा चहरा है पिछ़़ा दलित और अल्पिस संखेकों को तरजीह देकर अखलेश यादों ने 37 सीटों पर कबजा जमा लिया है अब देखा जाए तो समाजवादी पार्टी ने इस लोगसभाचनाओं में वोट प्रतिशत वा सीटों के लिहाज से अब तक का सबसे अच्छा प्रतिशन किया है उसे 37 सीटों के साथ ही 33.59 प्रतिशत वोट मिले हैं पार्टी अपने इस प्रतिशन में पीडिया राजनीती का अहम योगदान मान रही है पार्टी ने पिछनों में 11 यादों OVC पर फोकस किया तो उसे अच्छे परिणाम मिल गए इसलिए योध्या में जीत को भुना कर अखलेश नई राजनीती करना चाहते हैं फिलाल इस खास रेपोर्ट में बस अतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहेंगे सीनियूस भारत के साथ हर खबर आपके साथ आपके हाथ